हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको हम बताने वाले हैं, अगर आप एक PF मेंबर्स हो और अगर आप अपना PF निकालना चाहते हो, अगर आप PF की सभी सुविधा लेना चाहते हो, तो आपको EPFO की साइट पर जब आप लॉग इन करते हो तो आपको अपना UAN और password डालकर ही आपको लॉग इन होना होता है। अगर आपके पास password नहीं होता है तो आप यहाँ देख सकते हो UAN का password नहीं है तो क्या करें। उसका एक ऑप्शन सबसे बढ़िया होता है, आप उसका नया password बना सकते हो। लेकिन आपको फॉरगेट करके password नया बनाना नहीं आता है तो आज आपको हम एक बताएंगे कि आप किस प्रकार से यह आप अपना UAN से अपना अपना क्लेम कर सकते हो, अपना व्यू पासबुक देख सकते हो और वह PF की सभी सुविधाएं ले सकते हो। तो आपको हम बताएंगे और आपको समझाएंगे, आपको इसका पूरा लाइव दिखाएंगे कि आप किस प्रकार से उससे अपनी सभी सुविधाएं ले सकते हो, जिससे आप PF विड्रॉल फॉर्म भर सकते हो और आप अपना क्लेम सेटल्ड करवा सकते हो, व्यू पासबुक देख सकते हो। ये सब कुछ हम आपको बताने वाले हैं इस video में। तो आपको कुछ नहीं करना, बस video के अंदर तक पूरा बने रहना है, video स्किप ना करिए, तभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आएगा। आज आप एक नई चीज सीखने वाले हो।
दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि हर जानकारी वाला video सबसे पहले आपके पास पहुंच सके।
जब आपके पास आपका UAN नंबर तो होता है लेकिन password नहीं होता है, तो आप किस प्रकार से, अगर आपके पास password नहीं है और आप password बनाना नहीं जानते हो forgetpassword करके UAN का, तो आपको करना क्या है, आपको ओनली umang app download कर लेना है। उससे umang app जब आप डाउनलोड कर लोगे तो उससे आप अपना सभी काम कर सकते हो, क्योंकि उस पर ओनली OTP आता है, उस पर password डालने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो आपको मैं यहाँ से दिखाने की कोशिश करता हूँ, आपको यहाँ पर अपना UAN नंबर डालना होता है और इधर जो password का ऑप्शन होता है यहाँ password डालना जरूर होता है, तभी जाके आप साइन इन कर सकते हो। आपको पता होगा ये चीज़, अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपके पास अपना password नहीं है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप अगर forgetpassword करना चाहते हो तो कर सकते हो। अगर आपको ये नहीं आता है तो आपको करना क्या है वह मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको ओनली यह password जो आपको ये दिख रहा है, अगर आपके पास ये password नहीं है, मैं आपको एक बार और बता देता हूँ, अगर password नहीं है आपके पास, आपने किसी ऑनलाइन काम किसी से कराया हो और उसने ई मित्र से या किसी ने भी आपका ऑनलाइन काम किया हो PF का और उसने आपको password नहीं दिया हो, तो आपको करना क्या है वह मैं आपको बता देता हूँ। आपको password बनाने की जरूरत नहीं है नए password की, आपको ओनली umang app download कर लेना है और उससे आप अपना सभी काम की कर सकते हो, उससे सभी सुविधाएं ले सकते हो। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ umang app.
आपको यहाँ पर उमंग ऐप दिख रहा होगा, मैंने यहाँ से इसे चालू कर दिया है। आपको ये डाउनलोड कर लेना है, प्ले स्टोर से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, या फिर मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना डायरेक्ट। तो आपको यहाँ दिख रहा होगा उमंग ऐप, आपको इसको स्टार्ट कर लेना है। यह कुछ कंडीशन मांगता है, वह आपको चालू कर लेना है, सब कुछ डाल के अलाउ कर देना है। उसके बाद में आपको EPFO का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको EPFO पर टाइप कर देना है। जैसे आप EPFO पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाता है। अब आपको यहाँ देख रहे हो ये कुछ इस प्रकार से लोडिंग वगैरह लेता है। तो आपको यहाँ नजर आ रहा होगा, यहाँ पर इसके सभी ऑप्शन आ रहे हैं। एरर आप देख सकते हो यहाँ पर एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन, तो आपको इसमें password डालने की जरूरत नहीं है। आप ओनली ओटीपी, ओनली आपके पास ओटीपी आएगा और आप ये आपको नजर आ रही है सभी सुविधाएं आप ले सकते हो। यहाँ से आप कोई सा भी क्लेम कर सकते हो, आपको जो भी क्लेम करना है, और आप फॉर्म टेन सी भर सकते हो, व्यू पासबुक आप अपना देख सकते हो PF का, और यहाँ से आप अपना कोई भी क्लेम कर सकते हो, उसको ट्रैक भी कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ ट्रैकिंग क्लेम का आईडी आ रहा है, यूएएन एक्टिवेट भी कर सकते हो, यूएन अलॉटमेंट भी कर सकते हो, और पर आप व्यू पासबुक ही अपना देख सकते हो। ये सभी सुविधा आप ले सकते हो। ओनली ओटीपी आएगा आपके पास, ओनली ओटीपी से आप ये सभी सुविधाएं ले सकते हो। अगर आपके पास EPFO की साइट पर आप लॉगिन होकर डायरेक्ट काम करते हो तो आपको UAN नंबर जो 12 डिजिट का होता है, यूनिवर्सल अकाउंट नंबर, वह जरूरत होती है। अगर आपके पास वह नहीं है और अगर वह है आपके पास लेकिन आपके पास password नहीं है, तो क्योंकि password की भी जरूरत आपको होती है, जो आप password और यूएनए डालकर ही लॉगिन हो सकते हो। अगर वो दोनों में से अगर password नहीं है आपके पास तो आपको करना क्या है, आपको umang app download कर लेना है और आप उमंग ऐप से अपना सभी सुविधाएं ले सकते हो। मैं आपको यहाँ से दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ से मैं आपको इसका मैं आपको व्यू पासबुक से दिखाने की कोशिश करता हूँ। मैं यहाँ पर व्यू पासबुक पर क्लिक कर दिया है, आप यहाँ देख सकते हो। अब मेरे को कुछ नहीं करना, बस मेरे को यहाँ पर अपना UAN नंबर डालना है। आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो, अब यहाँ पर UAN नंबर डालना है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर जो 12 डिजिट का UAN नंबर है वह मेरे को यहाँ डालना है। और यहाँ पर एक गेट ओटीपी का ऑप्शन होता है, ये ब्लू कलर का हो जाता है। जैसे आप अपना UAN नंबर डाल दोगे, उसके बाद में जब UAN गेट ओटीपी पर आप क्लिक कर दोगे तो आपको जो ओटीपी प्राप्त होगा वह आपको यहाँ पर डालना है और आपको सबमिट पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। बस ये थोड़ा सा प्रोसेस है, ये आपको कर देना है और आप आराम से लॉगिन हो जाओगे, आपको समझ में आ रहा होगा। तो मैं एक आपको करके भी दिखा देता हूँ। मैं मुझे कोई password डालने की जरूरत नहीं है, मैं ओनली UAN नंबर डालूंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने अपना UAN नंबर डाल दिया है 12 डिजिट का यहाँ पर, और यहाँ पर आप देख सकते हो गेट ओटीपी यहाँ पर ब्लू कलर का हो गया है। और मैं यहाँ से अब ओटीपी मंगा देता हूँ। यहाँ पर एक सेकंड आएगा तो उसके अनुसार आपको डालना होता है अपना ओटीपी उस टाइम में। तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ ये सब कुछ।
आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर मुझे ओटीपी प्राप्त हो गया है और ओटीपी मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ये ओटीपी मुझे मिल चुका है। अब इस ओटीपी को मैं यहाँ पर डाल दूंगा इस ऑप्शन में और सबमिट पर क्लिक कर दूंगा यहाँ पर, और मैं यहाँ से लॉगिन हो जाऊंगा और सभी सुविधाएं मैं ले सकता हूँ। और मैं मेरा पासबुक का यहाँ से ऑप्शन दिखा रहा हूँ, आपको सभी प्रोसेस में यह ऑप्शन दोहराना होता है। तो आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, ओनली मैंने यू अपना यूएएन नंबर डाला है, ओटीपी मैं मंगा चुका हूँ। अब मैं यहाँ से आपको दिख रहा होगा यहाँ पर एक सेकेंड आता है, इस सेकेंड के अंदर ही आपको डालना होता है। तो यहाँ पर 15 सेकंड हो चुका है और ओटीपी मुझे मिल चुका है, तो इस ओटीपी को मैं यहाँ डालूंगा। अगर ये मेरा कैंसिल हो जाता है तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ यहाँ से, एक मिनट, यहाँ पर आप देख सकते हो ये सेकंड जा रहा है, आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये खत्म हो चुका है। अब आपको यहाँ नजर आ रहा होगा रिसेंट ओटीपी, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ से नजर आपको आ जाएगा, यहाँ पर रिसेंट ओटीपी आपको दिख रहा होगा। तो मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा तो मुझे दोबारा ओटीपी मिल जाएगा, क्योंकि ये एक मिनट के लिए आता है। अगर आपका ये टाइम निकल जाता है तो आपको दोबारा मंगाने की इसकी ज़रूरत होती है। तो रिसेंट ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है, मैं आपको, आपको करके दिखा देता हूँ। अब आप देख सकते हो, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर एक सेकंड चल रहा है। अब मैंने दोबारा ओटीपी मंगवाया, आप देख सकते हो यह सेकंड यहाँ पर चल रहा है। इस सेकंड के अंदर मेरे को यहाँ पर ओटीपी डालना है इस जगह पर, और मैं सबमिट पर क्लिक कर दूंगा। मैं आपको दोबारा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, शायद आपको समझ में आ रहा होगा। तो आप यहाँ देख सकते हो ओटीपी भी मैं आपको दिखा देता हूँ, वही ओटीपी मुझे दोबारा दिया है, तो मैं ये डाल देता हूँ, आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पर ओटीपी मैंने डाल दिया है। अब मैं यहाँ से लॉग इन कर दूंगा। जिस कंपनी में आप वर्किंग करते हो तो वह आपको यहाँ पर दिखेगी, आपका यूएएन नंबर नजर आएगा, और जिस कंपनी में आप काम करते हो वह आपको यहाँ पर नजर आएगी। तो आप देख सकते हो। अब आपको यहाँ से करना क्या है, आपको इसी जो यहाँ पर एक आईडी ब्लू कलर में नजर आएगी, इस पर क्लिक कर देना है, तो आपके सामने अपना व्यू पासबुक नजर आ जाएगा। अब आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर आपका सभी डाटा नजर आएगा, आपका नाम, एम्प्लॉयर, आपका जो भी इधर आपका किस कंपनी से जुड़ा हुआ है, नाम पूरा नजर आएगा। और यहाँ पर आप जैसे नीचे करोगे इसको तो आपको यहाँ पर अपना पासबुक का सभी आपको जो लाइन है वो नजर आ जाएगा, बैलेंस पासबुक का सभी यहाँ से अपना जो पासबुक है उसका टोटल देख सकते हो, कितना आपका PF है जुड़ा है। तो यहाँ से आप उसको डाउनलोड भी कर सकते हो, डाउनलोड का ऑप्शन होता है। तो दोस्तों आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। इससे आप सीख चुके होंगे कि किस प्रकार से आपके पास अपना यूएएन का पासवर्ड नहीं है तो आप अपना उमंग ऐप से आप अपना ये उमंग ऐप जो होता है उससे आप अपना सभी सुविधाएं ले सकते हो। EPFO क्या जो भी आप PF निकालना चाहते हो, पासबुक देखना चाहते हो, क्लेम करना चाहते हो, क्लेम ट्रैकिंग आईडी करना चाहते हो, तो सभी सुविधा आप ले सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।